इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे best water purifiers के बारे में जिनको आप 2024 के अंदर purchase कर सकते हैं और ये सबी इंडिया के top selling water purifiers हैं लेकिन इन सबी में से best कौन सा है वो हम आगे इस वीडियो के अंदर discuss करेंगे तो कितनी cost आपको पे करनी होगी उसके help से आप ये जानने पाएंगे कि कौन सा water purifier आपके लिए एक best value for money option हो सकता है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले और इन सभी water purifiers के बारे में detail में जानने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे telegram channel join नहीं किया है तो description में आपको first link मिलेगा उससे जाके आप join कर सकते हैं क्योंकि बहाँ पर हम सभी offers और deals को regularly post करते रहते हैं एक water purifier को purchase करने से पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि आपके घर के अंदर आ रहे है पानी का TDS level का है और उसके लिए आप around 150 rupees के आसपास का एक TDS meter purchase कर सकते हैं और आप उसको check कर सकते हैं अब क्योंकि आप TDS level के बात हो रही है तो उसके बारे में थोड़ा सा और detail में जानते हैं अगर आपके घर में आ रहे है पानी का TDS level 200 से जादा है तो ही आपको एक RO water purifier की जरूरत है और अगर 200 से कम है तो आप एक UV plus UF purifier को purchase कर सकते हैं अब हम ये जानते हैं कि ये RO, UV और UF purifiers होते हैं RO यानि कि reverse osmosis, इस system के अंदर पानी को high pressure से एक semi permeable membrane के जरूर पास किया जाता है और उस membrane के पोर्स का diameter बहुत जादा चोटा होता है इस वज़े से पानी के अंदर की सभी impurities, heavy metals और even micro organisms भी kill हो जाते हैं नमबर 2 या पर आता है UV filter यानि कि ultra violet filter UV filters के अंदर एक chamber होता है जिसके अंदर एक powerful ultra violet lamp लगा होता है और जैसे ही पानी उसके तरूर पास होता है तो ultra violet rays की help से चोटे से चोटे micro organisms भी कतम हो जाते हैं next filter या पर आता है UV यानि कि ultra filtration UV filter के अंदर भी पानी को एक hollow fiber membrane के तरूर पास किया जाता है number third और most important factor हमारा याँ पर आता है आपके filter की life और आपके water power fire की maintenance cost आप जिस किसी भी brand का water power fire purchase करेंगे वो सब भी अपने filters को best बताएंगे और जाता से जादा अपने filters की life को आपको बताएंगे लेकिन किसी भी filter की life दो factors पर depend करेगी सबसे पहले हमारा आता है कि आपके घर के अंदर आ रहा है ये पानी का TDS level क्या है क्योंकि अगर आपके घर के पानी का TDS level जादा है तो आपके filters जल्दी कराब होंगे और अगर कम है तो वो थोड़े से long lasting जरूर हो सकते हैं second factor हमारा आता है अलग-अलग filter replacement और maintenance charges होते हैं जिसको हम AMC cost बोलते हैं हर एक brand की AMC cost भी हमें आपके साथ में आगे वीडियो के अंदर discuss करने वाला हूं इन सभी factors के बारे में जानने के बाद आपको decide करना है कि आपका budget करना है क्योंकि generally filters की AMC cost को add करने के बाद उनकी prices बहुत जादा increase हो जाते हैं और उनको maintain करके रखना बहुत जादा difficult हो जाता है इस वीडियो के अंदर हमने almost सभी budget categories को cover किया है और साथ-साथ maintenance और filter replacement cost का भी solution हम इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाले हैं नमबर 5 पर हमने आपर include किया है Kent की तरफ से आना वाला Kent का supreme plus water purifier Kent का ये water purifier 8 liters की capacity के साथ में आता है और इसके अंदर आपको RO plus UV plus UF filters देखने के लिए मिल जाते हैं ये water purifier 2000 ppm तक के TDS level तक perfectly काम करता है और इसके अंदर आपको 20 liters per hour की filtration capacity मिल जाती है इस water purifier के अंदर आपको TDS control system भी दिया गया है जिसको यूज करके आप अपने पानी के TDS level को अपने टेस्ट और personal preference के according सेट कर सकते हैं special बात यह कि इसके अंदर आपको zero water wastage technology का function मिलता है मतलब कि जिस pipe से ये water purifier waste पानी को निकालता है उसको आपकी चतपल लगे water tank से connect कर दिया जाता है और वो पानी भी usable हो जाता है इसकी help से बहुत जादा water saving होती है pricing के अगर आपर बात करें तो फिलाल आप इसको 16,500 rupees के app rocks पर sales कर सकते हैं और Kent की तरफ से आपर आपको मिलती है total one year की product warranty plus three years की free servicing Kent की इस particular model water purifier के AMC charges 5,400 rupees के app rocks के हैं जिसमें आपके सबी membranes और filters को replace किया जाता है और ये amount आपको yearly pay करना होता है इस water purifier को अगर आप lifetime के लिए use करते हैं तो ये cost आपको pay करनी होगी Kent का ये water purifier आपके एक useful option ज़रूर हो सकता है क्योंकि इसके इंदर आपको एक decent level की filtration capacity मिलती है और almost सभी required features भी इसके इंदर include किये गए लेकिन इसके इंदर मुझे दो cons देखने के लिए मिले सबसे पहले आपर आता है कि इसके साथ में आपको pre filter नहीं दिया जाने वाला है प्री filter वो filter होता है जिसको आपके water purifier के भार install किया जाता है और वो एक बहुत ज़्यादा important filter होता है Kent के किस के इंदर आपको around 1200 रुपीज filter के लिए extra pay करने होंगे और उस cost को अगर हम इसकी pricing में add करें तो ये water purifier थोड़ा सा costly भी हो जाता है second कौन इसका यहाता है कि इनके AMC charges मुझे सोड़े से जरूर जादा लगी नमबर फॉर्थ water purifier हमने आपर include के है Echo Guard के तरफ से आने वाला Echo Guard का Marvel NXD model जिसके इंदर आपको 6.2 liters की capacity मलती है और ये RO प्लस UV प्लस MTDS filters के साथ में आता है इस water purifier के अंदर आपको 6 stage purification मिलेगी और ये भी 2000 PPM तक के TDS level तक perfectly काम करता है Echo Guard के इस water purifier की filtration capacity 15 liters पर आर की है और इसकी body के उपर आपको LED indicators alerts दिये गए है यह कि आपको बताएंगे कि इसकी power on है या नहीं second indicator यहापको इसके tank full होने पर indicate करेगा और lastly एक service indicator भी आपको मिल जाता है इस water purifier के अंदर patented active copper technology का use किया गया है यानि कि इसके अंदर आपको एक active copper cartridge मिलेगी जिसके help से पानी के अंदर copper ions को इंफ्यूस करता है और आपके पानी के अंदर आपको right amount में copper मिल जाता है एक और feature इसके अंदर आपको देखने के मिलेगा जिसका नाम यहापर echo garden ने दिया है UVE boiling अब इसके अंदर यह होता है कि यह water purifier 20 minutes तक आपके पानी को boil करता है जिसके help से पानी थोड़ा सा और safe और pure हो जाता है जैसे कि मैंने आपको पता है कि इसके अंदर आपको MTDS एड़ेस्टर भी मिलता है इसको यूज करके आप इसके TDS लेवल को अपने according सेट कर सकते है और इस MTDS के help से आपके पानी का टेस्ट भी सोड़ा सा और better हो जाता है यह water purifier फिलाल आपको cost करेगा 12,600 रूपीज के help rocks और echo guard यहां पर आपको देता है total one year की warranty अगर मैं इनके EMC charges के बारे में बात करेंगा तो 50,100 रूपीज के help rocks के है जिसमें आपके सब भी membranes और filters को replace किया जाता है और यह amount भी आपको yearly pay करना होता है इस water purifier को अगर आप lifetime के लिए use करते हैं तो यह cost आपको पी करनी होगी यह water purifier फिल्टर सा budget friendly price पर आपको जरूर मिलता है लेकिन इसके अंदर भी आगे इन दो चोटे से कौन साते हैं सबसे पहले हैं आपर आता है echo guard की servicing echo guard को अपनी servicing में थोड़ से improvement जरूर लाने चाहिए और इस water purifier के filters जो है वो सिरफ one year तक काम करेंगे without depending upon कि आपके घर के अंदर आ रहे हैं पानी का TDS level क्या है second कौन इसका ही आता है कि इसके अंदर आपको सिरफ 6.2 liters की tank capacity दी गई है और इसके अंदर आपको RO प्लस UV प्लस Mineralizer filters मिल जाते हैं LibPure के यह water purifier 7th stage purification के साथ में आएगा और यह water purifier भी 2000 PPM तक के TDS level तक perfectly काम करता है 15 liters for R की filtration capacity इसके अंदर आपको मिलती है और body के उपर आपको सब ही indicators और LED control panel भी मिल जाता है इसके mineralizer के बारे में थोड़ी सी यहां पर बात करते हैं जो कि इसके purification system के अंदर include किया गया है अब उसके help से होता ही है कि आपके water के अंदर essential minerals को include किया जाता है जैसे कि magnesium और potassium यानि कि ना सिर्फ आपको साफ पानी मिलेगा वो पानी healthy भी होगा इस water power fire के अंदर भी आपको smart TDS adjuster मिल जाता है और यह HR technology के साथ में आता है HR technology के help से आप 80% water को save कर सकते हैं यानि कि इस water power fire के अंदर एक GDP membrane का use किया गया है जिसके help से पानी को 80% तक save कर पाता है special बात है कि इसके साथ में आपको sediment filter और carbon filter free of cost मिलते हैं और फिलाल आप इसको purchase कर सकते हैं 12,500 रूपीज के help rocks लिप पे और आपर आपको देता है total 1 year की warranty और इनके AMC charges 5,500 रूपीज के help rocks के हैं 5,500 रूपीज के अंदर yearly आपके सबी membranes और filters को replace किया जाएगा इस water purifier को अगर आप lifetime के लिए यूज करते हैं लिप और की एक अच्छी बात है कि इनका एक rental model भी होता है जिसकी details आपको description के अंदर दीगी है आप उसको जरूर चेक कर सकते हैं और high GPD membrane होनी की वज़े से इसकी filtration capacity aqua guard जितनी ही है लेकिन फिर भी मुझे ये model aqua guard के comparison में थोड़ा better लगा हमारे लिसके अंदर number second water purifier हैं आपर आता है HUL की तरफ से HUL का pure it copper plus ये water purifier 8 liters की capacity के साथ में आता है और इसके अंदर आपको RO plus UV plus MF filters मिल जाते हैं HUL का ये water purifier भी 2000 ppm तक के TDS level तक perfectly काम करता है और इसके अंदर आपको 7 stage purification मिल जाती है एक अच्छी बात जो कि इसके अंदर मुझे लगी वो ये है कि इसके अंदर आपको 24 liters per hour की filtration capacity दी गई है और जैसा कि हमें नाम सी पता चल रहा है कि इसके अंदर आपको copper charge technology भी मिल जाती है ये water purifier dual water dispensing के साथ में आता है मतलब कि आप चूज कर सकते है कि आपको copper water चाहिए या फिर आपको normal water चाहिए smart sensor indicators यहाँ पर आपको मिल जाते हैं जो कि आपके filters खराब होने से 15 days पहले ही आपको alert कर देते हैं इस water purifier की एक और अच्छी बात मुझे यह लगी इसकी filter life आपको 6000 liters के मिलती है pricing के अगर बात करें तो फिलाल आप इसको 21,000 रुपीज के एप रॉक्स पर सेज़ कर सकते हैं और pure it copper plus पर हैं पर आपको total one year की warranty मिल जाती है 5500 रुपीज आपको पे करने होंगे अगर आप इनकी AMC लेते हैं इस water purifier को अगर आप lifetime के लिए यूज करते हैं तो यह cost आपको पे करनी होगी और यह water purifier आपके लिए perfect option जरूर हो सकता है लेकिन अगर छोटा सा कौन इसका यह है कि बाकी के comparison में यह थोड़ा सा costly है और यहां पर आपको 5500 रुपीज के high AMC charges भी पे करने होंगे जोज यहां पर आपके अगर आपका budget आपको allow करता है तो आप इसके तरफ जरूर जा सकते हैं otherwise आप हमारे number one option को consider कर सकते हैं जो कि हमने आपर include कि है urban company की तरफ से आने वाला native M2 water purifier अब इस water purifier की special बात है कि इसको सिरफ 2 साल के अंदर एक बार servicing की जरूरत होती है मतलब कि आपको 0 AMC charges पे करने है और आने वाले 2 साल तक इसकी servicing और filter maintenance के बारे में आपको चिंता करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है लेकिन question यह है कि 2 साल बाद क्या होगा after 2 years आपको सिरफ एक बार service करानी होगी और इसकी warranty renew हो जाएगी मतलब फिर से अकले 2 साल तक आपको कोई फिकर करने की जरूरत नहीं है ना ही कोई servicing का कर्चा और ना ही उसको हर साल करानी की tension सबसे पहले आपर बात करते हैं इसके looks और feel के बारे में यह water paper fire looks wise काफी जादा premium लगता है एक modern design यहां पर आपको दिये गए और बहुत जादा strong build quality आपको मिल जाती है यह water paper fire 8 liters की storage capacity के साथ में आता है और urban company के इस water paper fire के अंदर आपको RO plus UV plus UF filters मिल जाते है special बात है कि इसके अंदर आपको copper plus mendels plus taste adjuster भी मिलता है और यह water paper fire alkaline के साथ साथ में आपको additional minerals भी provide कराता है special बात है कि इस water paper fire के अंदर आपका पानी 10 step filtration process के तरू हो कर जाता है और आपको 99.9% pure water मिलता है 20 liters per hour के filtration capacity यहां पर आपको मिलती है और यह water paper fire self cleaning filters के साथ में आता है एक और अच्छा feature जो कि इसके अंदर मुझे लगा वो यहां पर आता है 3-way dispension यानि कि water wastage को avoid करने के लिए urban company ने यहापर आपको तीन अलग-अलग types के water dispension options दे गए है जिसमें कि आप glass, bottle और एक third option आपको free flow का मिलता है इस water paper fire के pre और post insulation के TDS level साथ स्क्रीन पर देख सकते हैं और special बात है कि यह water paper fire smart features के साथ में भी आता है यानि कि urban company के app से इसको connect करके आप इसके बारे में सबी details को चेक कर पाएंगे जैसे कि फिलाल आपको मिल रहे है पानी का TDS level किया है आपके filters की quality कैसी है और साथ साथ service requirement alerts भी यह आपको app पर ही दे देता है अर्बन कमिटी का यह water paper fire ISI, ISO, ROHS और FDA approved है और इसको सिर्फ दो साल में एक बार servicing की जरूरत होती है प्राइजिंग के बारे मात करें तो आप इसको purchase कर पाएंगे 17,999 रुपीज में जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ आपको total 2 years की warranty मल जाती है अब इस warranty के अंदर special बात है कि यह एक unconditional warranty है दो साल के बाद 4500 रुपीज बे करके आप अपनी warranty को renew करा सकते हैं अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसको सिर्फ 2 साल में एक बार servicing की ज़रूरत होती है और उसको जहन में रखते हो इसकी lifetime usage cost को अगर हम calculate करें तो वो सभी water purifier से बहुत जादा कम आती है फिलाल आप उसको इसको screen पर check कर सकते है और generally water purifiers costly हो जाते हैं उनके AMC cost की वज़े से और जितने भी water purifiers हमने वीडियो के अंदर discuss किये वो सभी top selling water purifiers हैं जिनकी AMC charges बहुत सादा है लेकिन urban company के इस water purifier के अंदर आपको यह advantage मिलता है और आप इसको zero maintenance cost पर use कर पाते है यह water purifier आपके लिए एक value for money option है और अगर यहाँ पर cons की बात करी जाए तो इसके अंदर मुझे कोई भी major cons देखने के लिए नहीं मिले एक बहुत ही छोटा सा minor cons इसका यह है कि यह water purifier without electricity work नहीं करता है लेकिन अगर आपके घर में एक power backup है तो आपको इसके जिन्ता करने के बिलकुल जरूरत नहीं है और अगर आपके लिए यह एक issue है तो आप urban company के M1 model को consider कर सकते हैं उसके अंदर भी आपको सभी same features मिलते हैं वो आपको cost करेगा 13,899 रूपीस का सभी important links आपको description के अंदर दिएगे हैं आप उनको जरूर चेक कर सकते हैं अगर water purifier से related आपके कोई भी सवाल रह गए है तो आप नीचे comment करके जरूर पूछ सकते हैं